अगर आप गूगल एनालिटिक्स को यूज़ करते हैं तो आपके पास ये नोटिफिकेशन आ रही होगी फर्स्ट जुलाई दो हज़ार तेईस से यूए काम नहीं करेगा, मतलब यूनिवर्सल एनालिटिक्स को अब आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। फर्स्ट जुलाई से उसको आपको जी ए फोर में कन्वर्ट करना पड़ेगा और आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है। अगर आप यूनिवर्सल एनालिटिक्स से जी ए फोर पे इसे माइग्रेट नहीं करेंगे, कन्वर्ट नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स आपके पास सारी डिटेल्स जीरो आएगी, कोई भी डेटा शो नहीं करेगा, जैसे इस समय मेरे केस में हो रहा है। मे बी मैंने थीम के अंदर कुछ चेंजेस करे थे तो शायद उसके बाद मेरे यहाँ पे जीरो शो कर रहा है। पर उससे पहले फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें और इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। अगर आपके पास ये नोटिफिकेशन आ रही है तो राइट साइड टॉप में आपको manage G A four migration की ऑप्शन मिल रही है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बटन मिल रहा है गेट स्टार्टेड का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और आपको क्रिएट एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे कनेक्टेड का मैसेज आ गया है, पर ये देखने के बाद वीडियो को यहाँ पे स्टॉप ना करें कि भाई हमारा काम तो हो गया। अगर आप यहाँ पे स्टॉप कर देंगे तो आपका डेटा फिर भी फैच नहीं होगा। उसके लिए फ्रेंड्स आपको go to your G A four property के ऊपर क्लिक करना है। आप चाहे WordPress यूज कर रहे हैं या ब्लॉगर यूज कर रहे हैं, दोनों का फंडा सेम ही है। अब यहाँ पर आप देखेंगे डेटा कलेक्शन की आपको ऑप्शन मिल रही है, not started लिखा है, इस एरो के ऊपर क्लिक करेंगे और मार्क एज कंप्लीट के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देखेंगे डेटा not following आ रहा है, इसको भी हम क्लियर कर देंगे। लेफ्ट साइड में आपको डेटा स्ट्रीम्स की ऑप्शन मिल रही है, जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फ्रेंड्स एरो के ऊपर आप फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ लिखा है व्यू टैग इंस्ट्रक्शंस, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अगर आपने साइट किट प्लगइन को WordPress में इंस्टॉल करा है, मॉन्स्टर इनसाइट्स प्लगइन को इंस्टॉल करा है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर आपकी विक्स, स्पेस स्क्वायर, ड्यूड इनके अंदर वेबसाइट है तो फ्रेंड्स यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं, नहीं तो इंस्टॉल मैनुअली के ऊपर आप क्लिक करेंगे और जो आपको ये कोड मिल रहा है इस कोड को आपने कॉपी करना है। ब्लॉगर और WordPress दोनों का तरीका बताऊंगा, यहाँ तक आपने सेम स्टेप फॉलो करने हैं। अगर आप WordPress use करते हैं तो डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे, अपीयरेंस में जाएंगे, थीम फाइल एडिटर में जाएंगे और यहाँ थीम हेडर में जाएंगे। नहीं तो आप हेडर फुटर वाला जो प्लगइन होता है उसको भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हेड टैग मिल रहा है, हेड टैग पे क्लिक करके एंटर प्रेस करेंगे और इस कोड को आपने पेस्ट कर देना है। अगर आपका पहले यूए वाला कोड ऑलरेडी पेस्ट है तो उसी के साथ इसको आप पेस्ट कर देंगे। उसके ऊपर या नीचे सेम कोड पेस्ट करना है। यूए मतलब यूनिवर्सल एनालिटिक्स वाले कोड को आप डिलीट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये तो आपने WordPress में करा और ब्लॉगर के लिए ब्लॉगर के डैशबोर्ड में लॉगिन करेंगे, थीम्स में जाएंगे, एरो पे क्लिक करेंगे, एडिट एच टी एम एल में क्लिक करेंगे और सेम वही फंडा यहाँ पे हेड टैग के नीचे क्लिक करेंगे और कोड को पेस्ट करने के बाद सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी मैं इसे सेव नहीं करूंगा क्योंकि मेरे मेन WordPress के अंदर मैं इसे इंस्टॉल कर चुका हूं। वापस यहाँ पे आएंगे, यहाँ से इसे क्लोज करेंगे, इसको भी क्लोज करेंगे ऑटोमेटिक ये रिफ्रेश होगा। रिफ्रेश होने के बाद फ्रेंड्स आपने रिपोर्ट्स के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद रियल टाइम की आपको ऑप्शन मिल रही है, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे मैंने अपनी वेबसाइट को खुद ओपन करा है और यहाँ पे देखेंगे मेरा डेटा फैच होना स्टार्ट हो गया। डेस्कटॉप में दिखा रहा है हंड्रेड परसेंट वन व्यूअर। अब जैसे ही मैं पेज को नीचे कर रहा हूँ तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। आप देखेंगे सेम यही पेजेस मैंने ओपन करे हैं। अब यहाँ से मेरा डेटा फैच होना शुरू हो चुका है। अगर आपकी मल्टीपल वेबसाइट्स है तो फ्रेंड्स उस पर ये करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फर्स्ट जुलाई के बाद आप अपने डेटा को खो बैठेंगे।